दो स्टॉक दोस्तों, दो स्टॉक कल के लिए आज ही खरीद लीजिए। शॉर्ट टर्म डिलीवरी में, शॉर्ट टर्म डिलीवरी के लिए दो स्टॉक कल के लिए आज ही खरीद लीजिए। पंद्रह मिनट, सिर्फ पंद्रह मिनट टाइम है, तीन बजकर तीस मिनट में आप नहीं खरीद पाएंगे। और ये दोनों स्टॉक कल, दोनों स्टॉक कल सुबह से शाम तक करते रहिए, इंट्राडे में कमाइए, ऑप्शन के बाई कॉल बाई में कमाइए और फ्यूचर के बाई में भी कमाइए। सुबह सुबह खरीद लीजिए, सबसे पहले सुबह उठकर यही शेयर दोनों खरीद लीजिए। अगर आज खरीदते हैं तो भी आपको एक अच्छा मौका मिल जाएगा। दोनों शेयर का नाम क्या है? टाटा मोटर और Bosch Industries India Limited. Bosch, B O S C H, Bosch और टाटा मोटर कल के लिए दोनों स्टॉक खरीद कर रख लीजिए। अगर मुनाफा कमाना है, पैसा कमाना है दोस्तों, तो ये दोनों शेयर कल के लिए, कल के लिए दो शेयर आज ही खरीद कर रख लो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और इसके जस्ट दो वीडियो में रहा है दोस्तों, अगर आपने देख लिया तो आपका दिमाग खुल जाएगा। और ये ऐसा वीडियो और ऐसी सच्चाई है जो कोई नहीं बताएगा सिवाय intraday Tech Mumbai M B A B K Singh के अलावा। जी हाँ, इसलिए हम बताते हैं कि मेरा आपसे वादा है और मेरा सभी से यही विनती भी है और यही मेरी रिक्वेस्ट भी है, प्रार्थना है दोस्तों कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की कोशिश करें। Intraday tech Mumbai M B A B K Singh आपको बार बार कहते हैं कि जितना ज़्यादा आप सीखेंगे, जितना ज़्यादा पढ़ाई करेंगे स्टॉक मार्केट में कम है और आपको नुकसान कोई नहीं कर पाएगा, आपका नुकसान कोई नहीं कर पाएगा। जब आप सीखे रहेंगे तो आप सीखने की ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश किए और पैसे देकर कभी भी कमाने की कोशिश नहीं कीजिएगा। इसलिए कि कहावत है कि चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। आपको दो दिन बताएंगे और पैसा लेंगे और दोनों दिन के बाद तीसरा दिन आपको आपका सारा चीज़ हैक हो जाएगा और आप उसके बाद कभी भी उसको कमा कर जितने भी, जितने भी ट्रेडर है, जितने भी ब्रोकर है, जितने भी वेबिनार करने वाले, जितने भी आपको क्लासेस देने वाले हैं, ये सारे एक दलालों के और डीमेट अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट से जुड़े हुए एक नेटवर्क है दोस्तों। और इस नेटवर्क को देखिए, इसे चलते रहता है। अगर एक बार उसमें अगर आपका अकाउंट और आपका ये मोबाइल नंबर सब लिंक करके तो आपका हैक हो जाता है और उसके बाद जो दिखाएंगे वो आप वही देख पाएंगे। दुनिया का कोई ताकत आपका पैसा बचाने से रोक पाएगा। आप कभी भी शेयर मार्केट में नहीं कमा पाएंगे, ये मेरा दावा है। It's my challenge to all of you, if you are one time in फंसिंग, एक बार आप जाल में फंस गए तो फिर वहाँ से निकलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, और जब निकलेंगे तो आप अपना नुकसान करके। चलिए दोस्तों, ये दोनों शेयर देख लीजिए, टाइम बहुत कम है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।